कैसे हो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल के ऊपर। अभी तक देखो दोस्तों आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो और बेल बटन को यूज़ कर लो ताकि आने वाले कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो जाए और पैसे कमाने का कोई भी मौका आप गंवा ना दो। अगर आपके पास टाइम नहीं है और आपको रेडीमेड कॉल्स चाहिए तो आप मेरी चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो। ये ज्वाइन बटन के ऊपर क्लिक करते ही आपको सब इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। अगर आप लोग डायरेक्ट इक्विटी में इन्वेस्ट और ट्रेडिंग कर रहे हो तो आपके पोर्टफोलियो का 50% एलोकेशन म्यूचुअल फंड के अंदर होना चाहिए, क्योंकि अगर आप म्यूचुअल फंड में पोर्टफोलियो बनाओगे तो आपको पूरे मार्केट का एक्सपोजर मिलेगा। बल्कि आपने खुद पोर्टफोलियो बनाया होगा तो आपके पोर्टफोलियो में 10, 15, 20 स्टॉक्स से ज़्यादा स्टॉक्स नहीं होंगे। और आपकी प्रोफाइल को देखते हुए आपको कौन सा फंड सही रहेगा वह आपको जानना है तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो, मैं फ्री ऑफ कॉस्ट आपको सजेस्ट करूँगा। अभी तक आप लोग हमारे साथ WhatsApp Group और Telegram में नहीं जुड़े हुए हो तो डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह का लिंक अवेलेबल है, आप जुड़ सकते हो। और ये वीडियो स्किप किए बिना देखिएगा और लास्ट का पोर्शन ठीक से देखिएगा, उसमें आपके लिए एक सरप्राइज़ रखा गया है। देखो REC limited को है ना, मैं पर्सनली ट्रैक कर रहा हूँ ये स्टॉक को। अब ये स्टॉक का मैं आपको हायर टाइम फ्रेम के चार्ट का स्ट्रक्चर देखता हूँ। देखो ये स्टॉक में है ना हमेशा ट्रेडिंग ही होता है। अगर किसी ने ये लंबे समय तक ये स्टॉक को होल्ड किया है ना तो उसका पैसा बना ही नहीं है, उसका पैसा बना ही नहीं है। अब देखो किसी ने यहाँ पर ये स्टॉक बाय किया होता 182 पे 2010 में, तो उसके बाद स्टॉक ने रिटर्न ही नहीं दिया है। तो आप ये स्ट्रक्चर देख रहे हो, क्या स्ट्रक्चर देख रहे हो? Even even in this Covid fall ये स्टॉक 85 86 रुपीज़ पे आसपास आया था और फिर वहाँ से उसने रैली स्टार्ट किया था, ठीक है। इवन आप लोग देखो तो 2008 तो एक्सेप्शनल केस था, लेकिन आगे का भी आप जो भी फॉल देखोगे तो वहाँ पर ही उसने 85 के आसपास ही आया है, तभी से वहाँ से बाउंस दिखाया है।
अब यहाँ पर जिस तरह से ये चार्ट के स्ट्रक्चर है ना, तो देखो पहला एक चीज़ क्लियर हो गया कि REC में इन्वेस्टमेंट नहीं करना है। All of you getting me? REC में लंबे समय के लिए काम करना है तो मेरी साइड से no, clear cut no. Reason भी आपको पता है कि क्यों नहीं करना है। आपका पैसा नहीं बनेगा दोस्तों, जो बोल रहा हूँ, जो चार्ट बोल रहा है वही हमें करना होता है, ठीक है। सो ट्रेडिंग करना है, ट्रेडिंग कर सकते हो, ठीक है। अब वीकली टाइम फ्रेम का अब चार्ट का मैं स्ट्रक्चर देखता हूँ तो क्लियर कट चार्ट के स्ट्रक्चर है, जब तक 121 ब्रेक नहीं होता है हमें कोई भी रिवर्सल इस स्टॉक के अंदर नहीं देखने को मिलेगा। सो, यहाँ पर एकदम क्लियर एडवाइस दे रहा हूँ, एकदम क्लियर कट एडवाइस मैं आपको दे रहा हूँ। इस स्टॉक के अंदर बाइंग करना है only and only above 121 rupees. अगर 121 रुपीज़ ब्रेक होता है तो फिर मोमेंटम ट्रेडिंग अगर आपको करना है, मोमेंटम प्ले होगा इस स्टॉक के अंदर और फिर किसी को काम करना है तो आप ज़रूर से काम कर सकते हो। और वीकली टाइम फ्रेम का जो चार्ट, जिस तरह से चार्ट का स्ट्रक्चर यहाँ पर देखने को मिल रहा है, अभी भी देखो रिवर्सल के साइन तो अभी भी दिखाई नहीं दे रहे हैं, कोई भी रिवर्सल के साइन नहीं दिखाई दे रहे। तो रिवर्सल कब होगा ये स्टॉक के अंदर? रिवर्सल के साइन तभी दिखाई देंगे जब ये स्टॉक्स 121 रुपीज़ के ऊपर सस्टेन करना चालू करेगा, समझ रहे हो? तो जब तक ये कंफर्मेशन नहीं मिलता है ये REC के अंदर, हमें कुछ नहीं करना है। अगर काम करना ही है तो 121 रुपीज़ का आप लोग वेट कीजिए, वहाँ पर फिर पाँच रुपये का रिस्क लेके किसी को भी काम करना होगा तो फिर आप काम कर सकते हो। आपके लिए फर्स्ट टारगेट 128 रुपीज़, 128, 130 रुपीज़ के आसपास के आपको टारगेट देखने को, इमीडिएट टारगेट देखने को मिल सकते हैं। और फिर वहाँ से ट्रेल स्टॉप लॉस के साथ अगर किसी को भी काम करना हो तो फिर हम काम कर सकते हैं। बट काम कब करना है? काम करना है only and only above 121 rupees. मैं जो भी एनालिसिस कर रहा हूँ उसका डेमो लेक्चर का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला गया है, वो वीडियो देखिए, नॉलेज एक्वायर कीजिए, फिर काम कीजिए। कोई भी एक मेंटर चूज़ कीजिए, सीखिए और सीखने के बाद काम कीजिए।